हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम कक्षा तीन के विषय पर्यावरण अध्ययन के सप्ताह 24 की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि EDMC के द्वारा दी गई है। बच्चों आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है पाठ 20 बूंद बूंद से भाग एक। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। प्रश्न एक है, सही उत्तर पर सही का निशान लगाइए। फर्स्ट है, पानी मिलता है किससे? वर्षा से, पहाड़ों पर बर्फ पिघलने से, या फिर फर्स्ट सेकंड दोनों तरह से। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड, फर्स्ट और सेकंड दोनों तरह से। नेक्स्ट है, पानी की जरूरत होती है किस लिए? केवल पौधों को, केवल जानवरों को, या फिर पौधों तथा जानवरों दोनों को। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड, आप इस पर सही का निशान लगाएंगे। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा पानी का प्राकृतिक संसाधन नहीं है? तो बच्चों यहाँ पर है नल, वर्षा, नदी। तो बच्चों वर्षा और नदी ये दोनों जो हैं पानी के प्राकृतिक संसाधन हैं। नल जो है ये पानी का प्राकृतिक संसाधन नहीं है बल्कि कृत्रिम संसाधन है। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट। नेक्स्ट है, हमें पानी की बचत करनी चाहिए क्योंकि, क्यों करनी चाहिए? स्वच्छ पानी हमारे पास सीमित मात्रा में है, या फिर धरती की सत्तर परसेंट से अधिक सतह पानी से ढकी है इसलिए, या फिर हम भविष्य में पानी बेच सकते हैं। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, स्वच्छ पानी हमारे पास सीमित मात्रा में है। अब है बच्चों क्वेश्चन नंबर टू, चित्र में दिख रहे पानी के स्रोतों के नाम लिखिए। तो बच्चों ये पिक्चर में क्या है? ये है नल, तो यहाँ पर नल लिखेंगे। ये क्या है बच्चों? ये है हैंडपंप। नेक्स्ट पिक्चर में क्या है बच्चों? ये है नदी, यहाँ पर नदी लिखेंगे। और ये क्या है बच्चों? ये है कुआं। नेक्स्ट है बच्चों, उन गतिविधियों पर गोल घेरा लगाइए जिन्हें करने के लिए पानी की ज़रूरत होती है। तो बच्चों फर्स्ट है चाय बनाना, चाय बनाने के लिए पानी की ज़रूरत होती है, तो बच्चों हाँ यहाँ पर सर्कल करेंगे। फुटबॉल खेलना, तो बच्चों इसमें पानी की कोई आवश्यकता नहीं होती। नेक्स्ट नहाना, तो इसमें ज़रूरत होती है पानी की नहाने के लिए। गाना गाने के लिए तो बच्चों नहीं होती इसमें पानी की ज़रूरत। लिखना ना ही लिखने के लिए। नौकायन, नौका चलाने के लिए पानी की ज़रूरत होती है, तो बच्चों हाँ ये सही है, यहाँ पर सर्कल करेंगे। आटा गूंथने के लिए भी पानी की ज़रूरत होती है, झाड़ू पोंछा लगाने के लिए भी, पानी पीने के लिए भी ज़रूरत होती है, और पौधे उगाने के लिए भी पानी की ज़रूरत होती है। तो आप इन पर सर्कल करेंगे। अब है बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर, नीचे दिए गए कथनों में से सत्य कथन के सामने स लिखना है तथा असत्य कथन के सामने ए लिखना है। जितना जरूरी हो हमें उतना ही पानी इस्तेमाल करना चाहिए। तो बच्चों सही है, सत्य यहाँ स लिखेंगे। हमें पानी की बचत करनी चाहिए, तो बच्चों हाँ बिल्कुल ये भी सही है, यहाँ भी स लिखेंगे। सभी जीवित प्राणियों को जीने के लिए पानी की ज़रूरत होती है, तो बच्चों हाँ ये भी सत्य है, सही है, तो यहाँ पर स लिखेंगे। गंदा पानी पीने से हम बीमार पड़ सकते हैं, तो बच्चों हाँ ये बात भी सही है, यहाँ भी सही लिखेंगे। पानी के टूटे पाइप को तुरंत बदला जाना चाहिए, तो बच्चों हाँ ये भी सही है, तो यहाँ पर क्या लिखेंगे? स।
अब है बच्चों प्रश्न नंबर पाँच, निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो बच्चों प्रश्न है, पानी के तीन स्रोतों के नाम लिखिए। तो बच्चों पानी के तीन स्रोत हैं नदी, तालाब, कुआं। तो बच्चों आप अन्य कोई भी स्रोत लिख सकते हैं। नेक्स्ट है, पानी बचाने के तीन तरीके सुझाइए। तो बच्चों आंसर है, जितना जरूरी हो हमें उतना ही पानी इस्तेमाल करना चाहिए। पानी के टूटे पाइप को तुरंत बदला जाना चाहिए। ब्रश करते समय नल बंद करना चाहिए। अब नेक्स्ट है, आपके घर पर पानी कहाँ से आता है? तो बच्चों आंसर है, मेरे घर में पानी दिल्ली जल बोर्ड पाइप द्वारा आता है। नेक्स्ट है, अपने घर में पानी रखने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले किन्हीं दो बर्तनों के चित्र बनाइए। तो बच्चों ये है पानी की बोतल और ये क्या है बच्चों, ये है जग। तो आपके घर में बच्चों पानी रखने के लिए, पानी भरने के लिए जिन भी बर्तनों का यूज़ किया जाता है आप उनके यहाँ पर पिक्चर बनाएंगे और उनके नाम लिखेंगे। बच्चों यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.